सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें जिसे गोवा से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आप तक सबसे पहले पहुचे इस वीडियो में आपको गोवा की होस्टल लाइफ, क्या ट्यूरिस्ट होस्टल में रहते हैं, होस्टल में क्या फसल्टी होती हैं और होस्टल वाले आपको क्या प्रोवाइट कराते हैं और क्या यह ट्रेवलिंग का चीपस्ट ओप्शन है, इन सब की जानकारी के लिए मैं गोवा की फेमिस होस्टल पप्पी चुलो में आ गई हूँ तो वीडियो को लास तक जरूर देखना जिससे कोई फी इन्फॉर्मेशन मिशना हो यह इनका छोटा सा बालो रिस्टोरेंट है और यही पर इनका रिसेप्सन है यहां पर बैट कर ड्रिंक और दिनर का इन्जो आई म्यूजिक के साथ कर सकते हैं यह सामें जो दिख रहे हैं यह डोमेट्री है मिंस रूम इनहीं रूम में आपको रहना पड़ेगा और एक रूम में कम से कम 6-7 लोग रहते हैं और अंदर एक ही बास रूम होता है इन में 3 ओप्सन रहते हैं केबल वाइस केबल गर्स और मिक्स रूम होते हैं मिक्स रूम की प्राइस 50 रूपीज अधिक रहती है जिसमें लड़के और लड़कियां रहते हैं आगे वीडियो में रूम्स भी दिखाऊंगी लेकिन उससे पहले ये बताना चाहूंगी कि यहां सभी ट्यूरिस्ट रहते हैं जो डिफरेंट कंट्री और डिफरेंट सिटी से होते हैं ये लोग होस्टल में इसलिए रहते हैं क्योंकि इसमें एक दिन में लगभग 300 रुपे देना पड़ता है और अगर आपको ओफर मिल गया तो 250 रुपीज में बुक कर सकते हैं जो लोग लंबी यात्रा करते हैं वे इन्ही होस्टल में रहते हैं क्योंकि ये ट्रेवलिंग का चीपेस्ट आप्सन है आप किसी भी कंट्री में जाओगे तो होस्टल मिल जाएगा जिसे आप होस्टल बर्ड.com और वुकिंग.com से बुक कर सकते हैं और पूरे गोवा में आप इन्ही दो वेबसाइट के द्वारा होस्टल बुक कर सकते हैं जहां तक इनकी फोड की क्वाल्टी की बात की जाए तो कोई वी रेस्पी का टेस्टेक 5 इस्टर होता से कम नहीं है आप देखी सकते हैं पनीन मंचूरन कितना अच्छा दिख रहा है जहां तक प्राइस की बात की जाए तो थोड़ा कोश्ट लिये लेकिन अच्छा है और वी यर एन सारी ड्रिंक्स की प्राइस सौफ से थोड़ा महगी ही मिलेंगी और यह बताना चाहूंगी कि होस्टल में बाहर से फूर एलाउ नहीं है और यह लोग टॉवल प्रोवाइड नहीं करते हैं अगर आपको टॉवल चाहिए तो 100 रुपीज पे करना पड़ेगा आपके बिड़ के नीचे रैक होगा समान रखने के लिए जो वीडियो में आगे आपको देखने को मिल जाएगा इन रैक्स में लॉक नहीं मिलेगा अगर आप इन से लॉक की रिकेस्ट करेंगे तो यह लोग आपको 100 रुपीज में लॉक देंगे इसलिए आप कभी भी होस्टल में जाते हो तो अपना टॉवेल और अपना लॉक जरूर कैरी करें जिससे आपकी यात्रा कम से कम पैसे में पूरी हो जाए आप देख सकते हैं यहां लड़कों के साथ तड़किया भी है मिन्स जहां तक लड़कियों की सैप्टी की बात की ज़य तो पूरी स्चुकर्टी है आप बिना डरे हुए इन होस्टल में रह सकते हैं चलिए वेड्रूम्स दिखाती हूँ की वेड्रूम्स कैसे दिखता है आप देख सकते हैं यह बेड्र है एक साथ दो दो बेड्र जॉइंट रहता है और यह सामने वाश्रूम दिख रहा है यह सेवन पर्सन की मिक्स ज्रोमेट्री है और नीचे रैक मिलता है जिसमें से दोनों बेड्र के लिए अलग अलग रैक होते हैं अगर मेरे से कुछ जनकारी मिस हो गई हो तो कमेंट करके ज़रूर बताना तार्त धार्क्त भाश्रा वाश्र न खूँस ज्ट लॉए अज जच जनकाल वाश्रा अग टार्याश्रे ओिए घा जदे वाश्रा घूंग्